हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम रितेश है और मुझे एडोबी और ऊबर जैसी प्रोडक्ट कंपनीज में काम करने का 10 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस है। coding dunniya में मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूँ। coding dunniya में हम अपना एक JAVA कोर्स कर रहे हैं और JAVA कोर्स के अंदर ये हमारा टेंथ वीडियो है। पिछले नौ वीडियो में हमने नौ अलग अलग टॉपिक्स के बारे में बात कर ली है। यहाँ पे लेफ्ट साइड में मैंने सारे टॉपिक्स को समराइज़ कर रखा है। हमने यहाँ पे एकदम ज़ीरो से स्टार्ट किया था और धीरे धीरे छोटे कंसेप्ट्स के ऊपर हमने बड़े कंसेप्ट्स को बिल्डअप किया और आज इस वीडियो में हम ऑपरेटर्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रियल वर्ल्ड में हमें कुछ ऑपरेशंस करने पड़ते हैं। मेडिकल ऑपरेशंस नहीं, यहाँ पे ऑपरेशन से मेरा मतलब है लॉजिकल ऑपरेशंस, जैसे कि प्लस माइनस कर देना या फिर एक नंबर को दूसरे नंबर से कंपेयर करना। Ten is greater than nine, तो यहाँ पे ये जो ग्रेटर देन है ये एक ऑपरेटर है और हमने यहाँ पे टेन को नौ से कंपेयर कर लिया। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले एक बार टर्मिनोलॉजी को थोड़ा सा क्लैरिफाई कर लेते हैं। लॉजिकल ऑपरेशंस के लिए हम ऑपरेटर्स को यूज़ करते हैं, जैसे कि एडिशन जो है ये एक ऑपरेटर है, इसके अलावा मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, और उसके अलावा अगर मैंने यहाँ पे टेन को नौ से कंपेयर करा है तो जो ग्रेटर देन वाला सिंबल है ये भी एक ऑपरेटर है। ठीक है, ऑपरेटर्स आपके किसी डाटा पॉइंट्स पे काम करते हैं। जब हम एडिशन करते हैं तो हम दो या दो से ज़्यादा नंबर को आपस में ऐड कर सकते हैं, तो वो जो भी नंबर्स होते हैं वो हमारे डाटा पॉइंट्स होते हैं। इसी तरीके से जब हम नंबर्स को कंपेयर करते हैं तो हम दो नंबर्स को आपस में कंपेयर कर सकते हैं, तो वो दो नंबर्स हो गए आपके डाटा पॉइंट्स। तो ऐसे डाटा पॉइंट्स जिस पे आपके ऑपरेटर्स काम करते हैं इसको टेक्निकली हम ऑपरेंड बोलते हैं। JAVA के अंदर कुछ ऑपरेटर्स ऐसे हैं जो कि सिंगल ऑपरेंड पे काम करते हैं और कुछ ऑपरेटर्स ऐसे हैं जो कि मल्टीपल ऑपरेंड्स पे काम कर सकते हैं। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि यहाँ पे आपको टर्मिनोलॉजी का क्लैरिफिकेशन मिला होगा कि ऑपरेटर क्या होते हैं, लॉजिकल ऑपरेशंस का मतलब क्या है और ऑपरेंड्स क्या होते हैं। JAVA के अंदर लॉजिकल ऑपरेशंस करने के लिए JAVA ने हमें कुछ ऑपरेटर्स अवेलेबल करा रखे हैं। JAVA के अंदर जो भी ऑपरेटर्स होते हैं उनको मैं चार कैटेगरीज में डिवाइड कर सकता हूँ। सबसे पहले आते हैं हमारे पास यहाँ पे arithmetic operators, उसके बाद आते हैं हमारे पास यहाँ पे relational operators, फिर उसके बाद आते हैं हमारे पास यहाँ पे logical operators, और सबसे लास्ट में जो फोर्थ कैटेगरी है वो है bitwise operators की। इसके अलावा दो ऑपरेटर्स ऐसे होते हैं जिनको मैं किसी कैटेगरी में फिट नहीं कर सकता, assignment operator and ternary operator. Bitwise operators को हम एकदम लास्ट में समझने वाले हैं। हमारी day to day programming life में हम bitwise operators को इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करते, इसलिए मैंने bitwise operators को एकदम लास्ट में रखा हुआ है। तो अब स्टार्ट करते हैं arithmetic ऑपरेटर से। हम सब लोगों ने स्कूल में बेसिक मैथ्स तो पढ़ी ही है, हम सब लोगों को प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड करना आता है। जो भी चीज़ हम लोगों ने स्कूल में पढ़ी है वो सेम चीज़ को हमें यहाँ पे कोड में उठा के लिखना पड़ता है। JAVA में इतने टाइप के arithmetic operators होते हैं। इसमें जो सबसे लेफ्ट में है वो है basic arithmetic operators, plus minus multiply divide करने के लिए। फिर उसके बाद आता है यहाँ पे मॉड्यूलस ऑपरेटर, और उसके बाद आते हैं यहाँ पे unary operators, इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट Operators. JAVA में arithmetic operators को लेके दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, एक बार ज़रा उनको डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट, JAVA में अरिथमेटिक ऑपरेटर्स को आप न्यूमेरिक टाइप्स पे यूज़ कर सकते हो। JAVA के अंदर न्यूमेरिक डाटा टाइप कौन कौन से होते हैं? Byte, short, int, long, float, double और कैरेक्टर। ये जितने भी डाटा टाइप हैं ये आपके न्यूमेरिक टाइप होते हैं। यहाँ पे एक बात ध्यान रखने की है कि जो हमारा कैरेक्टर डाटा टाइप है उसको भी न्यूमेरिक टाइप में काउंट किया जाता है। कैरेक्टर डाटा टाइप को यूज़ करके हम दुनिया के किसी भी लैंग्वेज के किसी भी कैरेक्टर को कंप्यूटर में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। दुनिया में हमारे पास जितने भी कैरेक्टर्स होते हैं उन सब कैरेक्टर्स को हमने एक फिक्स्ड इंटीजर नंबर असाइन करा होता है। टेक्निकल लैंग्वेज में इस असाइनमेंट को बोलते हैं इंकोडिंग एंड डिकोडिंग। पुराने कुछ वीडियोस में हम लोगों ने इंकोडिंग डिकोडिंग को एकदम डिटेल में समझा था। तो कैरेक्टर टाइप पे भी आप यहाँ पे अरिथमेटिक ऑपरेटर्स यूज़ कर सकते हो। आप दो कैरेक्टर्स को आपस में ऐड कर सकते हो, मल्टीप्लाई कर सकते हो, डिवाइड कर सकते हो। सेकंड पॉइंट ये है कि जब आप JAVA में इंटीजर टाइप को यूज़ करके उनके ऊपर अरिथमेटिक ऑपरेटर्स यूज़ करते हो तो आपको जो रिजल्ट मिलता है वो भी इंटीजर ही मिलता है। इसको ज़रा एक दो एग्जांपल लेके समझते हैं। जैसे कि 10 डिवाइडेड बाय 2, अगर आप मैथमेटिकली इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आना चाहिए 5। JAVA में भी आपका आंसर यहाँ पे 5 ही आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं, 10 डिवाइडेड बाय 3, मैथमेटिकली इसका आंसर आना चाहिए 3.33, बट क्योंकि JAVA में अगर हम इंटीजर टाइप को यूज़ करते हैं तो वहाँ पे हमें फ्रैक्शनल पार्ट को ड्रॉप कर दिया जाता है। तो यहाँ पे 10 अगर इंटीजर है, 3 अगर एक इंटीजर है, तो जब JAVA में आप इंटीजर को इंटीजर से डिवाइड करोगे तो आपका फ्रैक्शनल पार्ट ड्रॉप हो जाएगा और आपका यहाँ पे जो रिजल्ट मिलेगा वो सिर्फ 3 मिलेगा। तो इस पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है। अभी कुछ देर में इन सब चीज़ों को हम कोड में लिखने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं और बेसिक अरिथमेटिक ऑपरेटर्स को थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। बेसिक arithmetic operators को यूज़ करके हम मैथमेटिकल कैलकुलेशंस कर सकते हैं। जिस तरीके से हम मैथमेटिकल कैलकुलेशन करते हैं उसी सेम तरीके से हम यहाँ पे कोड में भी रिप्रेजेंट करते हैं। आप जब JAVA के अंदर इन मैथमेटिकल ऑपरेटर्स को यूज़ करते हो तो आपका आंसर भी मैथमेटिकली आपको करेक्ट ही मिलेगा, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जब हम स्कूल में मैथ्स पढ़ते हैं तो उसके साथ साथ हमें यहाँ पे ऑर्डर ऑफ ऑपरेशन के बारे में भी पढ़ाया जाता है। ऑर्डर ऑफ ऑपरेशन का सिंपल सा मतलब ये है कि मल्टीपल ऑपरेटर्स किस ऑर्डर में एग्जीक्यूट होंगे, मतलब किस ऑर्डर में उनका कैलकुलेशन किया जाएगा। स्कूल में हमारे पास एक चीज़ होती है बॉडमास। अगर मैं इसको एक्सपेंड करता हूँ तो बी से बनता है आपका ब्रैकेट, ओ से बनता है आपका ऑर्डर, डी से डिवीजन, एम से मल्टीप्लीकेशन, ए से एडिशन एंड एस से सब्सट्रैक्शन। ठीक है, तो बॉडमास हमें ये बताता है कि सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व किया जाएगा, उसके बाद आप मल्टीप्लिकेशन, एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन को अलग अलग ऑर्डर में सॉल्व करोगे। ये जो सेम चीज़ जो हमने स्कूल में पढ़ी है, ये सेम लॉजिक आपका कोड में भी अप्लाई होता है। JAVA जब किसी एक्सप्रेशन को इवेल्युएट करता है तो वो बॉडमास के फॉर्मूले को ही यूज़ करके किसी एक्सप्रेशन को इवेल्युएट करता है। एक्सप्रेशन का यहाँ पे सिंपल सा मतलब है फॉर्मूला। बॉडमास को लेके एक बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि JAVA के अंदर जो ऑर्डर है, ऑर्डर का कोई स्पेशल ऑपरेटर नहीं होता, तो हम ऑर्डर को हटा सकते हैं।
तो इसके अंदर हमें जो बचे हुए बाकी चार मिलते हैं उसको उसी ऑर्डर में सॉल्व किया जाता है। इसको एक दो एग्जाम्पल लेके समझ लेते हैं, जैसे कि nine divided by three minus three. अब इसका आंसर क्या आना चाहिए? एकदम सिंपल सा है। सबसे पहले आप डिवीजन को सॉल्व करोगे। डिवीजन को सॉल्व करने के बाद आपको यहाँ पे थ्री मिल गया। Nine by three is three, three minus three is zero, तो आपका आंसर यहाँ पे ज़ीरो आएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसका एक दूसरा एग्जाम्पल भी ले लेते हैं, nine multiply by three divided by three, इसका आंसर क्या आएगा? सबसे पहले यहाँ पे डिवीजन को सॉल्व किया जाएगा। Three by three is one, nine multiply by one is nine. यहाँ पे आप ध्यान रखिए कि बॉडमास को आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। जिस तरीके से बॉडमास में हम सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, उसके बाद डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन और सब्सट्रैक्शन, उसी ऑर्डर में हम यहाँ पे किसी एक्सप्रेशन को इवेल्युएट करेंगे। सबसे पहले अगर आपको डिवीजन दिखता है तो सबसे पहले आप डिवीजन को सॉल्व करोगे, उसके बाद आप मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व करोगे और उसके बाद आप एडिशन और सब्सट्रैक्शन को सॉल्व करोगे। JAVA के अंदर जैसे मैंने कहा ऑर्डर का कोई ऑपरेटर नहीं होता, तो आप ऑर्डर को भूल सकते हो, ऑर्डर को आप इग्नोर कर सकते हो। इसका एक कॉम्प्लेक्स एग्जांपल भी लेके देख लेते हैं कि किस तरीके से एक्सप्रेशन को इवेल्युएट करेंगे। यहाँ पे मेरे पास जो ये एक्सप्रेशन है इसके अंदर ब्रैकेट भी है, तो सबसे पहले यहाँ पे ब्रैकेट को सॉल्व किया जाएगा। ब्रैकेट के अंदर आपका जो भी एक्सप्रेशन है उसको एक इंडिविजुअल एक्सप्रेशन की तरह ट्रीट करेंगे और ब्रैकेट को सॉल्व करने के बाद हमें यहाँ पे एक सिंगल वैल्यू मिल जाती है। वो सिंगल वैल्यू को हम यहाँ पे फाइनल एक्सप्रेशन के अंदर पुट करते हैं। इसके अंदर हम यहाँ पे सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो six by three is two, four into two is eight, plus three minus eight is minus five. तो ब्रैकेट को सॉल्व करने में हमारे पास जो रिजल्ट आता है वो माइनस फाइव आता है। ब्रैकेट के अंदर जो भी एक्सप्रेशन है उसको मैं हटा के फाइनल एक्सप्रेशन के अंदर माइनस फाइव को पुट कर देता हूँ और माइनस फाइव को पुट करने के बाद अगर मैं फाइनल एक्सप्रेशन को सॉल्व करता हूँ तो आपको आंसर ये मिलेगा। अब इसके आगे बढ़ते हैं और इसका एक और कॉम्प्लेक्स एग्जाम्पल ले लेते हैं। यहाँ पे आपको एक लंबा चौड़ा एक्सप्रेशन दिख रहा है, यह आप सब लोगों के लिए होमवर्क है। आप इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करने का ट्राई करो, आपको ये बिल्कुल आसानी से सॉल्व हो जाना चाहिए। बेसिक मैथमेटिक्स आप लोगों को पता है। नीचे कमेंट करके बताओ इसका आंसर क्या आएगा। अब बॉडमास हमें ये बताता है कि अलग-अलग अगर आपको ऑपरेटर्स मिलते हैं तो आप उसको किस ऑर्डर में सॉल्व करोगे, लेकिन अगर आपको सेम टाइप के ऑपरेटर्स मिलते हैं तो आप उसको किस ऑर्डर में सॉल्व करोगे। जैसे कि मेरे पास यहाँ पे एक एक्सप्रेशन है nine divided by three divided by three, यहाँ पे दो डिवीजन ऑपरेटर्स हैं, तो डिवीजन का तो सेम प्रेसिडेंस है, तो सबसे पहले कौन से डिवीजन को सॉल्व किया जाएगा। इसके दो पॉसिबल आंसर्स हो सकते हैं, या तो आप नाइन डिवाइडेड बाई थ्री पहले कर लो, उसका आंसर आएगा three, three by three one, तो एक सॉल्यूशन तो इसका वन है। दूसरा सॉल्यूशन है कि आप पहले थ्री को थ्री से डिवाइड कर दो, उसका आंसर आएगा वन, फिर नाइन को वन से डिवाइड कर दोगे तो आपका आंसर आएगा नाइन। तो इसके दो पॉसिबल आंसर्स हो सकते हैं, या तो नाइन या वन।
अब आप सोचो कि इस केस में सबसे पहले किसको सॉल्व किया जाएगा। अगर आपके सेम टाइप के ऑपरेटर्स होते हैं तो वहाँ पे लेफ्ट टू राइट एग्जीक्यूशन होता है। लेफ्ट टू राइट एग्जीक्यूशन होने का मतलब यह है कि यहाँ पे सबसे पहले लेफ्ट वाले डिवीजन को सॉल्व किया जाएगा। तो 9 डिवाइडेड बाय थ्री करेंगे तो आपका आंसर आएगा थ्री, थ्री बाय थ्री करेंगे तो आपका आंसर आएगा वन। तो इस केस में डिवीजन ऑपरेटर्स को सॉल्व करने में आपको फाइनल एक्सप्रेशन की वैल्यू वन मिलेगी। वन इसका करेक्ट आंसर है। अब एक सिंपल सा प्रोग्राम लिखते हैं और उसमें अरिथमेटिक ऑपरेटर्स को यूज़ करके देखते हैं। तो चलिए सिस्टम पे चलते हैं, वहाँ पे प्रोग्राम लिख के देखते हैं।
फ्रेंड्स, हम लोग आ गए हैं यहाँ पे सिस्टम पे। सबसे पहले यहाँ पे एक प्रोजेक्ट बना लेते हैं इंटेलिजे के अंदर। प्रोजेक्ट का नाम दे दिया मैंने अपने वीडियो का नाम JAVA टेन। उसका आप एक लोकेशन चूज़ कर लो, लैंग्वेज JAVA है, JDK यहाँ पे चूज़ कर लो, जो भी आपको JDK यूज़ करना है। आपने सिस्टम में JDK इंस्टॉल कर रखा है, आप लोगों ने 21 इंस्टॉल किया है शायद, 21 लेटेस्ट वर्जन है। एडवांस सेटिंग्स में ज़्यादा कुछ है नहीं और इस प्रोजेक्ट को क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो गया है। अब इसके अंदर हम एक मेन क्लास बना लेते हैं। मेन क्लास के अंदर सबसे पहले क्या आएगा हमारा, सबसे पहले आएगा पब्लिक स्टैटिक वॉइड मैन, ठीक है। तो अब इसके अंदर हमें क्या-क्या समझना है। सबसे पहले हम सिंपल अरिथमेटिक ऑपरेशंस कैसे करते हैं उसको यूज़ करना समझते हैं। मैं यहाँ पे डायरेक्टली प्रिंट कर देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे कोई भी एक्सप्रेशन लिख सकता हूँ, four multiply by seven minus four divide by two, फिर डिवाइड बाय टू कर देते हैं माइनस वन। चलो इसका आउटपुट देख के देखते हैं क्या आता है। वैसे अगर हम इसको खुद कैलकुलेट करें तो इसका आउटपुट क्या आएगा, फोर बाई टू करेंगे तो आएगा टू, टू बाई टू करेंगे तो आएगा वन। सबसे पहले डिवीजन को सॉल्व किया जाता है और डिवीजन, जितने भी डिवीजन ऑपरेटर्स हैं सबको लेफ्ट टू राइट सॉल्व करेंगे। यहाँ पे ऑर्डर ऑफ ऑपरेशन में हमने समझा था ये सब। तो four by two two, two by two is one. तो यहाँ पे इसको सॉल्व करने में आ जाएगा four multiply by seven minus one minus one, ठीक है। Seven four twenty eight minus two is twenty six, तो इसका आउटपुट ट्वेंटी सिक्स आना चाहिए। देखते हैं रन करके क्या आता है। रन करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे एडिट कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ पे जाके हम एक एप्लीकेशन को ऐड कर देंगे, अपनी सिंपल एप्लीकेशन नाम दे देते हैं इसका। मेन क्लास क्या है हमारी, मेन। मेन क्लास के अंदर हमारा मेन मेथड होता है। JAVA जब भी हमारे प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करता है वो हमेशा मेन मेथड को कॉल करता है और मेन मेथड किसी एक क्लास के अंदर होता है, ये तो ऑब्वियस सी बात है। अभी आने वाले वीडियोस में हम क्लासेस वगैरह को डिटेल में समझेंगे क्लास क्या होती है, बट JAVA में जो भी कोड लिखा जाता है सब कुछ क्लास में लिखा जाता है। अप्लाई करेंगे, ओके करेंगे। अब हम इसको रन करते हैं, 26, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस एक एक्सप्रेशन के अंदर हम लोगों ने मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन सब कुछ लगा के देख लिया। हम लोगों ने यहाँ पे ऑर्डर ऑफ ऑपरेशन भी समझ लिया। ऑर्डर ऑफ ऑपरेशन में सबसे पहले डिवीजन को सॉल्व करते हैं, फिर मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, इस तरीके से। इसमें बॉडमास का रूल लागू होता है। बी जो है ये एक ब्रैकेट है मतलब, तो अभी हमने ब्रैकेट को यूज़ नहीं किया है, हम एक ब्रैकेट को भी यूज़ कर लेते हैं यहाँ पे। जैसे कि मैं यहाँ पे कोई एक्सप्रेशन लिखता हूँ, Three into six into six minus two divide two minus one. ठीक है, ये एक एक्सप्रेशन लिख दिया, इसमें हम प्लस कर देते हैं, इसको टू की जगह मान लो मैं कर देता हूँ एट। प्लस लिखने के बाद नाइन माइनस फोर, तो ये हमारी एक एक्सप्रेशन बन गई। इसमें हम और भी ब्रैकेट्स को यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैं और ब्रैकेट लगा देता हूँ, मल्टीप्लाई बाय एक और ब्रैकेट लगा दिया मैंने थ्री माइनस फोर। तो अब इसका आउटपुट क्या आना चाहिए एक्चुअल में, हम इसको एक बार खुद सॉल्व करके देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ब्रैकेट्स को सॉल्व करा जाएगा। तो अगर मैं इस वाले ब्रैकेट को उठा के लेके आता हूँ तो डिवीजन करेंगे, eight by two is four, six three ज़ा eighteen, eighteen minus four minus one is thirteen. ठीक है, तो ये पूरा एक्सप्रेशन का आपको आउटपुट आना चाहिए थर्टीन। फिर three minus four is minus one, thirteen plus nine minus four into minus one. तो माइनस फोर को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो प्लस फोर बन जाएगा। Nine plus four is thirteen, thirteen thirteen twenty six, तो इसका आउटपुट भी ट्वेंटी सिक्स आना चाहिए। रन करके देख लेते हैं, ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, ये तो बहुत सिंपल सी बात है यहाँ पे। अब यहाँ पे एक चीज़ और समझनी है, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि जब हम इंटीजर्स को यूज़ करते हैं किसी भी एक्सप्रेशन के अंदर तो आउटपुट हमेशा हमें इंटीजर मिलता है और फ्रैक्शनल पार्ट को ड्रॉप कर दिया जाता है। तो ज़रा एक बार देखते हैं, जैसे कि इंटीजर ए इक्वल टू टेन, ठीक है, इंटीजर बी इक्वल टू थ्री। अब अगर मैं ए को बी से डिवाइड करूँगा तो क्या आना चाहिए? एक्चुअल में तो मैथमेटिकली इसका आंसर 3.33 होता है, बट हम इसको यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो फ्रैक्शनल पार्ट को ड्रॉप कर दिया जाएगा और इसका आउटपुट हमें थ्री मिलना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि हमने यहाँ पे इंटीजर्स को यूज़ करा है। थ्री। ये थोड़ा सा मतलब दिक्कत वाली बात है, आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि अगर आप ऐसे नंबर्स को डिवाइड करते हो जिसमें फ्रैक्शनल पार्ट आ सकता है तो आपको वहाँ पे by default floating point data type को यूज़ करना है, जैसे कि फ्लोट या डबल। अगर मैं इसमें किसी भी एक नंबर को फ्लोट बना दे, मतलब फ्लोटिंग पॉइंट टाइप बना देता हूँ, जैसे कि अगर मैं इसको डबल बना देता हूँ, अब मैं इसको डिवाइड करता हूँ तो यहाँ पे आपको 3.33 करेक्ट आंसर मिलेगा। और यहाँ से एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हमारा स्टार्ट होता है, वो होता है automatic type promotion in expressions. इसका मतलब क्या हुआ ज़रा देखते हैं, इसको ना एक एग्जांपल लेके समझते हैं। ऊपर वाला एक बार क्लियर कर देते हैं सब कुछ। जैसे कि integer a equal to ten, ठीक है, इंटीजर बी इक्वल टू थ्री, ठीक है, double D equal to A by B, ये वैलिड है। और यहाँ पे जब मैं डबल डी को डिवाइड करूँगा तो यहाँ पे मुझे डबल की वैल्यू भी 3.0 ही मिलनी चाहिए, 3.0, जबकि मैथमेटिकली इसका आंसर आना चाहिए 3.33333।
एक्चुअल में अगर मुझे 3.33 चाहिए तो मैं यहाँ पे किसी भी एक नंबर को डबल बना सकता हूँ। या तो मैं इसको 10.0 कर दूंगा जैसे कि हमने किया था, या फिर मैं क्या कर सकता हूँ, इस नंबर को ना 1.0 से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। अब यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे एक्चुअल में ए आपका एक इंटीजर है और 1.0 आपका एक डबल है। तो इंटीजर को जब हम डबल से मल्टीप्लाई करेंगे तो JAVA ऑटोमेटिकली उस फाइनल आउटपुट को डबल बना देगा, और डबल को अगर हम इंटीजर से डिवाइड करेंगे तो भी हमें डबल मिलेगा। रन करने पे इसका आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। तो इसको बोलते हैं ऑटोमेटिक टाइप प्रमोशन, मतलब कि JAVA ने ऑटोमेटिकली ए की वैल्यू को डबल में प्रमोट कर दिया। इसको इससे मल्टीप्लाई करने में जो भी आउटपुट मिलता है उसको उसने डबल में प्रमोट कर दिया। ऑटोमेटिक टाइप प्रमोशंस के ना कुछ रूल्स होते हैं। सबसे पहले रूल्स को देख लेते हैं कि क्या होते हैं। अगर आपके पास बाइट है, शॉर्ट है और कैर है, इसको ऑटोमेटिकली इंटीजर में कन्वर्ट कर देंगे। पूरे एक्सप्रेशन में कोई भी आपके पास एक फ्लोट है तो पूरे एक्सप्रेशन को फ्लोट में कन्वर्ट कर देंगे। अगर पूरे एक्सप्रेशन में कोई भी एक आपके पास डबल टाइप की वैल्यू है तो पूरा एक्सप्रेशन को डबल में कन्वर्ट कर देंगे। और पूरे एक्सप्रेशन में कोई भी एक लॉन्ग की वैल्यू है तो उसको लॉन्ग में कन्वर्ट कर देंगे। लॉन्ग एक्चुअल में यहाँ तक होता है, मतलब बाइट, कैर और शॉर्ट को तो ऑटोमेटिकली इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। कैरेक्टर भी इंटीजर टाइप की तरह मानते हैं। अगर पूरे एक्सप्रेशन में कोई भी एक लॉन्ग है तो लॉन्ग में कन्वर्ट हो गया। अगर लॉन्ग और फ्लोट दोनों होता है तो फ्लोट में जाएगा वो, फ्लोट और डबल दोनों होते हैं तो वो डबल में जाएगा। मतलब कि जो भी सबसे बड़ी वैल्यू है उसके अंदर उसको प्रमोट कर दिया जाएगा। इसको एक प्रोग्राम लिख के समझते हैं। Byte b is equal to जैसे 42, character c equal to a, ठीक है, short s is equal to 1024, integer i is equal to पचास हज़ार, float f is equal to कोई भी नंबर ले लेते हैं, ठीक है, डबल डी इक्वल टू जैसे point one two three four. अब एक्चुअल में मैं यहाँ पे एक एक्सप्रेशन लिखता हूँ। क्या एक्सप्रेशन लिखता हूँ, जैसे कि मान लो मैंने f को b से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, फिर मैंने i को c से डिवाइड कर दिया, ठीक है, फिर मैंने d को s से मल्टीप्लाई कर दिया। अगर मैं इस टाइप का कुछ लिखता हूँ तो क्या होगा, ये जो इंडिविजुअल है f और b को मल्टीप्लाई करेंगे तो इसमें बाइट को फ्लोट में बदल देंगे तो इसका आंसर आएगा फ्लोट, प्लस यहाँ इंटीजर है यहाँ कैरेक्टर है तो कैरेक्टर को इंटीजर में कन्वर्ट कर देंगे तो इसका होगा इंटीजर। फिर यहाँ डबल है यहाँ शॉर्ट है तो डबल को शॉर्ट से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आएगा डबल। और जब हम इस इन तीनों को अगर प्लस करेंगे तो इस पूरे एक्सप्रेशन के अंदर एक डबल की वैल्यू है तो ये पूरा एक्सप्रेशन का रिजल्ट आपका डबल में आएगा। तो डबल रिजल्ट इक्वल टू इसको लिख के देखते हैं, F into B plus I by C minus D multiply by S. अब देखो इसने मुझे यहाँ पे क्या बताया, integer division in floating point context. मतलब क्या है इसका? इसका मतलब ये है कि आई आपका एक इंटीजर है, सी को भी इंटीजर की तरह ट्रीट करा जा रहा है। इन दोनों इंटीजर्स को हम डिवाइड करेंगे तो उसमें आपका फ्लोटिंग पॉइंट कंटेक्स्ट बनता है। कैसे बनता है? आई की वैल्यू है हमारे पास पचास हज़ार, उसको मैं करेक्टर सी ए ए से डिवाइड करूँगा। तो अगर मैं आस्की टेबल निकाल के देखता हूँ यहाँ पे, तो ए क्या होता है 97। तो पचास हज़ार को 97 से डिवाइड किया जाएगा तो ये कभी भी एक होल नंबर नहीं आएगा, ये डेसिमल में नंबर आएगा। तो इसलिए इसने कहा है कि integer division in floating point context. Divide integer हो रहा है और कंटेक्स्ट है आपका फ्लोटिंग पॉइंट, क्योंकि मैथमेटिकली ये फ्लोटिंग पॉइंट नंबर है एक्चुअल में डिवाइड करने में। जब हम पचास हज़ार को 97 से डिवाइड करेंगे तो एक्चुअल में क्या आना चाहिए देखते हैं, 515 ये होना चाहिए, लेकिन इसमें फ्रैक्शनल पार्ट को ड्रॉप कर दिया जाएगा और एक्चुअल में 515 ही मिलेगा आपको। तो आई बाई सी करने में आपको फाइव फाइव वन फाइव ही मिलेगा। ये दोनों को एक बार प्रिंट कर लेते हैं और रन करके देखते हैं। देखो 515 मिला आपको यहाँ पे। तो f into B, F की वैल्यू क्या है 5.67 इंटू बी। एक काम करते हैं, इन सबको प्रिंट कर लेते हैं, d into S। अब फिर से चला के देखते हैं। ये आपका फाइनल रिजल्ट है, ठीक है। आई बाई सी करने में आपका फ्रैक्शनल पार्ट ड्रॉप हो गया, आपको यहाँ पे 515 ही मिला, ठीक है। बी की वैल्यू है 42 और इसकी है 5.67, तो 42 को 5.67 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आना चाहिए, 238.14 वही मिला आपको। क्यों मिला यहाँ पे? क्योंकि एफ फ्लोट है तो ये पूरी वैल्यू को फ्लोट में कन्वर्ट कर दिया, पूरे एक्सप्रेशन को। और d इंटू एस करेंगे, एक्स एस आया आपका 1024, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आएगा। पूरे एक्सप्रेशन की वैल्यू को यहाँ पे डबल में प्रमोट कर दिया और ये जो फाइनल रिजल्ट आया है ये भी आपका डबल का है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक टाइप प्रमोशन समझ में आया होगा कि क्या होता है और किस तरीके से काम करता है। इसका प्रैक्टिकल यूज़ कहाँ पे होता है ये तो आपने कंसेप्ट के तरह तरह समझ लिया इसको, लेकिन इसको प्रैक्टिकली यूज़ करने में सबसे ज़्यादा क्या चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है हमें हमें सबसे ज़्यादा ध्यान रख, ये रखना पड़ता है कि आप कहीं पे भी कोड में इस टाइप का काम ना करो, जैसे कि टेन बाई थ्री। अगर आप कुछ ऐसा करोगे तो आपको यहाँ पे रिजल्ट में थ्री मिलेगा, जबकि आपका एक्चुअल में एक्सपेक्टेशन होती है कि आपको यहाँ पे थ्री पॉइंट थ्री थ्री मिले, जबकि आपको मिलेगा थ्री। तो जब भी आप किसी नंबर को किसी नंबर से डिवाइड करते हो JAVA के अंदर प्रैक्टिकली, तो आपको ध्यान रखना है कि वहाँ पे इंटीजर टाइप्स को यूज़ ना करो आप। अगर इंटीजर टाइप यूज़ हो रहा है मान लो कहीं से भी गलती से, तो आप उसको 1.0 से ज़बरदस्ती मल्टीप्लाई कर दो। इससे ये होगा कि अब आपने इसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया तो इसकी वैल्यू तो वही रहेगी जो आपको मिली है, लेकिन ये पूरे एक्सप्रेशन को ऑटोमेटिकली प्रमोट करके वो डबल मान लेगा और जब आप इसको डिवाइड करने जाओगे तो आपको मैथमेटिकली करेक्ट आंसर मिलेगा।
प्रैक्टिकली इसका सबसे बड़ा यूज़ ये है। मैंने मतलब इतने साल कोड किया है, ये ऑटोमेटिक टाइप प्रमोशन के रूल्स तो मुझे भी नहीं पता थे। आपको पढ़ाने के लिए मैंने ये सारे रूल्स के बारे में देखा और समझा और किस तरीके से काम करते हैं उसको मैंने जाना। प्रैक्टिकली सिर्फ इतना ही ध्यान रखना होता है कि डिवीजन करने में आपका फ्रैक्शनल पार्ट ड्रॉप ना हो जाए।
इसके बाद है हमारे पास यहाँ पे मॉड्यूलस ऑपरेटर। मॉड्यूलस ऑपरेटर का साइन होता है परसेंटेज साइन। मॉड्यूलस ऑपरेटर आपके डिवीजन ऑपरेशन का रिमाइंडर निकाल के देता है। जब आप किसी नंबर को किसी और नंबर से डिवाइड करते हो तो आपके पास आता है क्वोशंट और रिमाइंडर। मॉड्यूलस ऑपरेटर आपके रिमाइंडर को रिटर्न करता है। इसके एक दो एग्जांपल्स लेके देखते हैं, जैसे कि नाइन बाय फोर, इसका डिवीजन करेंगे तो क्वोशंट आएगा टू और रिमाइंडर आएगा वन। तो अगर मैं नाइन मॉड फोर करता हूँ तो आपको यहाँ पे रिजल्ट में मिलेगा वन, रिमाइंडर आपका वन आया, ठीक है। एक और एग्जांपल लेके देखते हैं, जैसे कि नाइन मॉड फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो ध्यान से आपको यहाँ पे डेसिमल नंबर है। मॉड्यूलस ऑपरेटर आप डेसिमल नंबर्स पे भी यूज़ कर सकते हो और आपको रिमाइंडर में भी डेसिमल नंबर ही मिलेगा। अगर मैं इसको मॉड करता हूँ तो मेरे को आंसर यहाँ पे ये मिलेगा 3.5। आप मॉड्यूलस ऑपरेटर में आपका आंसर डेसिमल नंबर में भी आ सकता है, ठीक है। इस पे मैं प्रोग्राम नहीं लिख रहा, ये आप लोगों के लिए होमवर्क है, आप इसको प्रोग्राम लिख के देख सकते हो। बहुत ही सिंपल सा ऑपरेटर है मॉड्यूलस। मॉड्यूलस ऑपरेटर के बाद हमारे पास यहाँ पे आते हैं unary operators. JAVA के अंदर दो ही unary operators होते हैं, increment and decrement operator. Increment operator को यूज़ करके किसी ऑपरेंट की वैल्यू को वन से इंक्रीमेंट कर दिया जाता है, जैसे कि x is equal to x plus one. इस स्टेटमेंट को मैं इंक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ करके इस तरीके से लिख सकता हूँ x plus plus. Decrement operator आपके किसी ऑपरेंट की वैल्यू को एक से डिक्रीज कर देता है, जैसे कि x is equal to x minus one. इस स्टेटमेंट को मैं डिक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ करके इस तरीके से लिख सकता हूँ x minus minus. ठीक है, ये तो बहुत सिंपल सी बात है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे हमें समझने के लिए जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर्स को दो अलग अलग स्टाइल्स में यूज़ किया जाता है, पोस्ट फिक्स तरीके से और प्रीफिक्स तरीके से। प्रीफिक्स फॉर्म में पहले हम ऑपरेटर को लिखते हैं, उसके बाद ऑपरेंट को लिखते हैं, जैसे कि प्लस प्लस एक्स, ठीक है। पोस्ट फिक्स फॉर्म के अंदर पहले हम ऑपरेंट को लिखते हैं, उसके बाद ऑपरेटर को लिखते हैं, जैसे कि एक्स प्लस प्लस। इन दोनों स्टाइल में यूज़ करने में आपको हल्का सा डिफरेंस देखने को मिलता है और ये डिफरेंस आपको तभी देखने को मिलता है जब आप इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर को किसी बड़े एक्सप्रेशन में यूज़ करते हो। आपको इसको मैं एग्जांपल देके समझाता हूँ। जैसे कि मेरे पास यहाँ पे है x is equal to forty two, ठीक है, y is equal to plus plus x। इसमें मैंने इंक्रीमेंट ऑपरेटर को एक तरीके से प्रीफिक्स फॉर्म के अंदर यूज़ कर रखा है। तो इसमें y की वैल्यू क्या होगी? इसमें सबसे पहले x की वैल्यू को इंक्रीमेंट किया जाएगा तो x की वैल्यू आ जाएगी आपके पास 43 और वो 43 वैल्यू को आपको y के अंदर असाइन कर दिया जाएगा।
तो इसमें y की वैल्यू हो जाएगी 43। X की वैल्यू है 43, y की भी वैल्यू हो गई 43। स्टार्टिंग में x की वैल्यू यहाँ पे 42 है, ठीक है। ये है प्रीफिक्स फॉर्म के अंदर हमने यूज करा है इंक्रीमेंट ऑपरेटर को। अब मैं सेम इंक्रीमेंट ऑपरेटर को यहाँ पे पोस्ट फिक्स फॉर्म के अंदर भी यूज कर सकता हूँ इस तरीके से, x is equal to forty two, y is equal to x plus plus. अब इसके अंदर x और y की वैल्यू क्या होगी, थोड़ा सा दिमाग लगाओ और सोचने की कोशिश करो। ये पोस्ट फिक्स फॉर्म है तो इसके अंदर सबसे पहले x की वैल्यू को y के अंदर असाइन किया जाएगा, तो y की वैल्यू आ जाएगी आपकी 42 और y के अंदर वैल्यू को असाइन करने के बाद आपकी x की वैल्यू को इंक्रीमेंट किया जाएगा, तो x की वैल्यू तो एज यूजुअल आपको 43 ही मिलेगी और y की वैल्यू आपको मिलेगी 42। ये पोस्ट फिक्स फॉर्म के अंदर और प्रीफिक्स फॉर्म के अंदर हल्का सा डिफरेंस आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा। प्रीफिक्स फॉर्म में पहले वैल्यू को इंक्रीमेंट किया गया, फिर y के अंदर असाइन किया गया। पोस्ट फिक्स फॉर्म के अंदर पहले y के अंदर वैल्यू को असाइन किया गया, उसके बाद x की वैल्यू को इंक्रीमेंट किया गया। यहाँ पे अरिथमेटिक ऑपरेटर्स के बाद यहाँ पे आते हैं आपके relational operators. JAVA के अंदर इतने relational operators होते हैं। relational operators आपके दो ऑपरेंड के बीच रिलेशनशिप निकालने का काम करते हैं, जैसे कि दोनों नंबर्स बराबर है या नहीं है, या फिर कौन सा नंबर छोटा है कौन सा नंबर बड़ा है। इस टाइप के रिलेशनशिप को डिटरमाइन करने के लिए हम यहाँ पे relational operators को यूज़ करते हैं। इसमें लेफ्ट साइड में जो दो ऑपरेटर्स आपको दिख रहे हैं, equal to and not equal to, ये दोनों ऑपरेटर्स को आप किसी भी डाटा टाइप पे यूज़ कर सकते हो। किसी भी डाटा टाइप से मेरा मतलब यहाँ पे ये है कि आप इसको न्यूमेरिक टाइप पे यूज़ कर सकते हो, आप इसको बुलियन टाइप पे यूज़ कर सकते हो, या फिर अगर आपको दो क्लासेस के ऑब्जेक्ट्स को आपस में कंपेयर करना है तो भी आप यहाँ पे equal to and not equal to को यूज़ कर सकते हो। इसके बाद जो बाकी बचे हुए चार ऑपरेटर्स हैं, greater than, less than, greater than और इक्वल टू, लेस देन और इक्वल टू, ये चार ऑपरेटर्स को आप सिर्फ न्यूमेरिक टाइप पे यूज़ कर सकते हो। न्यूमेरिक टाइप्स कौन कौन से होते हैं? Byte, short, int, long, float, double and char. ये जो डाटा टाइप है ये न्यूमेरिक टाइप है, तो उधर वाले ऑपरेटर्स को आप किसी भी डाटा टाइप पे यूज़ कर सकते हो और इधर वाले ऑपरेटर्स को आप सिर्फ न्यूमेरिक टाइप पे यूज़ कर सकते हो। relational operators का आउटकम हमेशा आपको यहाँ पे बुलियन मिलता है, क्योंकि आपने वहाँ पे रिलेशनशिप को कंपेयर करा है तो आपको वहाँ पे हमेशा ट्रू या फॉल्स ही मिलेगा। इसके एक दो एग्जांपल्स लेके देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे मेरे पास एक प्रोग्राम है, छोटा सा एक सिंपल सी स्टेटमेंट है मेरे पास यहाँ पे, integer a equal to ten, integer b equal to seven, boolean c equal to a greater than b. अब यहाँ पे c की वैल्यू क्या होनी चाहिए, आप नीचे कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हो। इसका आंसर बहुत सिंपल सा है। अब क्योंकि a जो आपका नंबर है वो b से बड़ा है, तो यहाँ पे c की वैल्यू हमेशा ट्रू होगी। अभी हम जितने भी ऑपरेटर्स के बारे में बात कर रहे हैं, एकदम लास्ट में वीडियो के एंड में हम इन सबको कोड में लिख के देखेंगे और कुछ प्रोग्रामिंग एक्सरसाइजेस भी करेंगे। तो वीडियो के एंड तक आप बने रहिए और वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखना। रिलेशनल ऑपरेटर्स के बाद हमारे पास यहाँ पे आते हैं logical operators. JAVA के अंदर ये छह टाइप के logical operators होते हैं। logical operators को आप कितनी भी बूलियन वैल्यूज़ पे यूज़ कर सकते हो और आपको आउटकम हमेशा यहाँ पे बूलियन ही मिलेगा। यहाँ पे मैंने इंटेंशनली इनको तीन अलग अलग जगह पे लिखा हुआ है और हम इन तीनों को अलग अलग तरीके से समझेंगे। हम यहाँ पे सबसे पहले पिक करते हैं लेफ्ट हैंड साइड वाले ऑपरेटर्स को और इनको बोलते हैं लॉजिकल एंड, लॉजिकल और एंड लॉजिकल एक्स और। तो इनको समझने के लिए एक यहाँ पे टेबल बना लेते हैं। यहाँ पे मेरे पास ए और बी दो अलग अलग ऑपरेंड है और दोनों ऑपरेंड की अलग अलग वैल्यूज़ पे इन ऑपरेटर्स को लगाते हैं तो क्या आउटकम आएगा यहाँ पे टेबल के फॉर्म में समझते हैं। इसको आपको यहाँ पे रटना नहीं है, आपको इसको लॉजिकली समझना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लॉजिकल एंड ऑपरेटर को लगा के देखते हैं कि क्या-क्या वैल्यूज़ मिलेंगी आपको। अगर ए और बी दोनों में से कोई भी एक फॉल्स है तो आपका आउटकम हमेशा फॉल्स आएगा अगर मैं वहाँ पे एंड को यूज़ करता हूँ तो। यहाँ पे एक तरीके से एंड कंडीशन है, इंग्लिश में भी एंड कंडीशन होती है, तो दोनों ट्रू होने चाहिए तभी आपको एंड में भी ट्रू मिलेगा। तो अगर दोनों फॉल्स है या दोनों में से कोई भी एक फॉल्स है तो आपका आउटकम फॉल्स आएगा। एंड ऑपरेटर को लगाने में मैंने यहाँ पे टेबल में वैल्यूज फिल कर दी हैं, ये आपको यहाँ पे रिजल्ट मिल गया, ठीक है। अब इसके आगे हम और ऑपरेटर को यूज़ करते हैं। और ऑपरेटर में एक तरीके से और कंडीशन का यूज़ किया जाता है। दोनों में से अगर कोई भी एक ट्रू है तो आपका आउटकम ट्रू होगा, अगर दोनों फॉल्स है तो ही आपको फॉल्स मिलेगा रिजल्ट। तो यहाँ पे मैंने टेबल के अंदर और ऑपरेटर को यूज़ करके वैल्यूज़ को फिल कर दिया है। यहाँ पे मैं आपको समझाने के लिए दो ऑपरेंड को यूज़ कर रहा हूँ, ए एंड बी, बट आप यहाँ पे कितने भी ऑपरेंड्स को यूज़ कर सकते हो। और कंडीशन में ये होगा कि अगर उन ऑपरेंड में से कोई भी एक ट्रू है तो आपका आउटकम ट्रू आएगा, और एंड में अगर कोई भी एक फॉल्स है तो आपका आउटकम फॉल्स आएगा। एंड कंडीशन का रिजल्ट ट्रू होने के लिए सारे ऑपरेंड को ट्रू होना ज़रूरी है, और कंडीशन का रिजल्ट ट्रू होने के लिए किसी भी एक ऑपरेंड का ट्रू होना ज़रूरी है। यहाँ तक की तो कहानी मुझे लगता है आपको समझ में आई होगी। इसके बाद जो थर्ड हमारा ऑपरेटर है वो है एक्सक्लूसिव और, या फिर उसको एक्सॉर भी बोलते हैं। तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में मैं एक्सॉर की टेबल में वैल्यूज फिल कर देता हूँ कि एक्सॉर ऑपरेटर यूज़ करने में क्या-क्या आउटकम आएगा। अगर दोनों ऑपरेंड फॉल्स है तो एक्सक्लूसिव और करने में भी आपको फॉल्स मिलेगा। अगर दोनों ऑपरेटर ट्रू है तो एक्सक्लूसिव और करने में भी आपको फॉल्स मिलेगा। एक्सक्लूसिव और का मतलब ये होता है कि दोनों ऑपरेंड की वैल्यू सेम नहीं होनी चाहिए। अगर दोनों ऑपरेंड की वैल्यू अलग-अलग है तो आपको यहाँ पे आउटकम में ट्रू मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे ये तीन ऑपरेटर्स को समझ लिया और तीन ऑपरेटर्स की हमने यहाँ पे टेबल में वैल्यू फिल कर दी। अगेन आपको इसको रटना नहीं है, आपको यहाँ पे लॉजिकली समझना है। एंड और और समझना तो बहुत आसान है, एक्सक्लूसिव और थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है। अभी आपके कंफ्यूजन को मैं दूर करूंगा, जरा देखते रहिए वीडियो को। इसके बाद हमारे पास आता है यहाँ पे unary not operator. Unary not operator का सिंबल होता है ये वाला, और यूनरी नॉट ऑपरेटर आपके सिंगल ऑपरेंड पे काम करता है। यूनरी नॉट ऑपरेटर आपके ऑपरेंड की वैल्यू को उल्टा कर देता है।
अगर आपके पास वहाँ पे ट्रू है तो आपको वहाँ पे फॉल्स मिलेगा, अगर आपके पास वहाँ पे फॉल्स है तो आपको वहाँ पे ट्रू मिलेगा। इसको इस तरीके से लिखते हैं, जैसे कि boolean b equal to true, boolean c equal to not b. अब क्योंकि यहाँ पे बी ट्रू है तो आपको सी में फॉल्स मिल जाएगा, उसकी वैल्यू को उल्टा कर दिया। अगर यहाँ पे बी अगर आपका फॉल्स होता तो आपको सी में ट्रू मिल जाता, एक की वैल्यू को वो उल्टा कर देता है। यूनरी नॉट ऑपरेटर का काम बिल्कुल सिंपल सा है। इसके बाद जो सबसे राइट हैंड साइड में है वो है हमारे पास short circuit and and short circuit और। इसको स्पेसिफिकली शॉर्ट सर्किट नाम दिया गया है। शॉर्ट सर्किट एंड और शॉर्ट सर्किट और ये वाले जो ऑपरेटर्स हैं ये एकदम लॉजिकल एंड और और की तरह काम करते हैं। लॉजिकल एंड में वहाँ पे सिंगल एम्परसेंड साइन यूज किया जाता है और सिंगल पाइप यूज किया जाता है। शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन में आपको यहाँ पे डबल एम्परसेंड साइन और डबल पाइप यूज करते हैं। यूज़ करने में ये दोनों के दोनों वर्जन बिल्कुल सेम है। जैसे कि लॉजिकल एंड में क्या होता है, अगर सारे ऑपरेंड में से कोई भी एक ऑपरेंड आपका फॉल्स है तो आपका आउटकम फॉल्स मिलेगा। वहाँ पे एंड कंडीशन है, this and this and this, तो सारे आपके ट्रू होने चाहिए तभी आपका आउटकम में ट्रू मिलेगा। अगर कोई भी एक फॉल्स है तो आपका आउटकम में भी फॉल्स मिलेगा। शॉर्ट सर्किट वाला वर्जन और लॉजिकल वाले वर्जन सेम तरीके से काम करते हैं, लेकिन इसके अंदर एक बहुत ही हल्का सा डिफरेंस होता है। आपको यहाँ पे फोकस करना है और आपको समझना है ये डिफरेंस क्या है, क्योंकि प्रैक्टिकली जब भी हम कोड करते हैं हम कभी भी लॉजिकल वाले ऑपरेटर्स को यूज़ नहीं करते, हम हमेशा शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन को ही यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले इनको यूज़ करने का तरीका समझते हैं, उसके बाद इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है वो समझेंगे। जैसे कि boolean a equal to true, boolean b equal to false. अब यहाँ पे boolean c equal to a and b and boolean d equal to a and b. यहाँ पे एक जगह पे मैंने लॉजिकल एंड को यूज़ किया है और यहाँ पे दूसरी जगह पे मैंने शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन को यूज़ किया है। अब क्योंकि दोनों ऑपरेंड में से कोई भी एक ऑपरेंड फॉल्स है तो सी और डी आपको दोनों फॉल्स मिलेंगे। चाहे आप वहाँ पे शॉर्ट सर्किट वाला वर्जन यूज़ करो, चाहे आप वहाँ पे लॉजिकल वाला वर्जन यूज़ करो, आपको दोनों फॉल्स ही मिलने वाला है। ठीक है, यहाँ तक की तो कहानी मुझे लगता है एकदम क्लियर है। अब ज़रा इनके बीच में जो डिफरेंस है उसको भी समझ लेते हैं कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है, और ये बहुत ही मेजर डिफरेंस है। अगर आप इस डिफरेंस को नहीं समझोगे तो आपको प्रोग्राम में एरर आने लग जाएगी। ज़रा देखते हैं डिफरेंस क्या है। जैसे कि इंटीजर a इक्वल टू टेन, ठीक है, integer b equal to zero, boolean c equal to b is not equal to zero and and a divided by b is greater than five। ठीक है, ये मैंने यहाँ पे स्टेटमेंट लिखी हुई है। अब मैंने यहाँ पे एक्चुअल में लॉजिकली क्या लिखा है, मैं यहाँ पे ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर b ज़ीरो नहीं है और a को b से डिवाइड करने के बाद फाइव से ज़्यादा आता है तो उस चीज़ को आप बुलियन सी में असाइन कर दो। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? इसका एक्चुअल में तो आंसर फॉल्स आएगा, क्योंकि यहाँ पे बी जीरो है तो b not equal to zero जो आपकी फर्स्ट कंडीशन है वो फॉल्स हो जाएगी, तो आपका सी फॉल्स आना चाहिए। लेकिन इसको हम दो अलग-अलग तरीके से यूज़ करते हैं। एक में मैंने यहाँ पे शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन को यूज़ कर रखा है और दूसरे केस में मैंने यहाँ पे नॉर्मल लॉजिकल वाले वर्जन को यूज़ कर रखा है। तो शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन में आपको फॉल्स मिलेगा, बिल्कुल सही बात है, लेकिन जब आप यहाँ पे लॉजिकल वाले वर्जन को यूज़ करोगे तो आपको वहाँ पे फॉल्स नहीं मिलेगा, आपको वहाँ पे एरर आ जाएगी। एरर क्यों आएगी मैं आपको बताता हूँ। B is not equal to zero, ये कंडीशन आपकी फॉल्स हो गई, JAVA ने इस कंडीशन को इवेल्युएट करा, आपकी कंडीशन फॉल्स हो गई, ठीक है। फिर वहाँ पे आपने लॉजिकल एंड को यूज़ कर रखा है और उसके बाद आपने एक कंडीशन और लिखी हुई है a divided by b is greater than five. तो जब JAVA इस कंडीशन को इवेल्युएट करने जाएगा तो वहां पे एक एरर कंडीशन जनरेट हो जाएगी टेन बाई जीरो, ए आपका टेन है, बी जीरो है। तो जब हम किसी नंबर को जीरो से डिवाइड करते हैं तो ये एक एरर कंडीशन है और JAVA यहाँ पे आपको एरर थ्रो कर देगा। लेकिन शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन में आपको एरर थ्रो नहीं होगी। क्यों नहीं हो रही है वहां पे एरर थ्रो? शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन को जब भी हम यूज करते हैं तो वहां पे आपकी राइट हैंड साइड वाली कंडीशन को इवेल्युएट नहीं किया जाता अगर आपका रिजल्ट लेफ्ट हैंड साइड वाली कंडीशन से आ जाता है तो। ऊपर वाले केस में मैंने यहाँ पे शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन को यूज किया था और उसमें मेरे को आंसर एक कंडीशन इवेल्युएट करने के बाद आ गया। मेरे लेफ्ट में जो कंडीशन है b is not equal to zero, उस कंडीशन को इवेल्युएट करने के बाद मेरे को पूरी एक्सप्रेशन का रिजल्ट मिल गया। पूरा एक्सप्रेशन का रिजल्ट फॉल्स होगा तो JAVA ने राइट हैंड साइड वाली कंडीशन को इवेल्युएट ही नहीं किया, ए बाई बी उसने इवेल्युएट ही नहीं किया और आपको सीधा सी के अंदर फॉल्स असाइन कर दिया। लेकिन लॉजिकल वाले वर्जन में JAVA सारी कंडीशंस को इवेल्युएट करता है, उसको इस चीज से फर्क नहीं पड़ता कि किसी एक कंडीशन को इवेल्युएट करने के बाद आंसर आ गया, नहीं, वो सारी कंडीशंस को इवेल्युएट करेगा। तो यहाँ पे उसने b is not equal to zero को इवेल्युएट करा, इवेल्युएट करने के बाद उसको फॉल्स मिल गया, उसने कहा ठीक है। फिर वहां पे उसने एक एंड देखा, लॉजिकल एंड, शॉर्ट सर्किट वाला नहीं, लॉजिकल एंड देखा उसने, और उसके बाद फिर से वो आगे वाली कंडीशन को इवेल्युएट करने गया और उसने ए बाई बी करा, और जब उसने ए बाई बी किया तो वहां पे उसने एरर थ्रो कर दी क्योंकि बी जीरो है। इस टाइप की एरर से बचने के लिए हम हमेशा यहाँ पे शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन को ही यूज करते हैं, लॉजिकल वाले वर्जन को हम कभी भी यूज नहीं करते नॉर्मल प्रोग्रामिंग लाइफ के अंदर। दोनों सेम तरीके से बिहेव करते हैं, चाहे आप लॉजिकल वाला यूज करो चाहे आप शॉर्ट सर्किट वाला वर्जन यूज करो, दोनों सेम तरीके से बिहेव करेंगे। पर क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लेफ्ट हैंड साइड में जो कंडीशन लिखते हैं उसकी वैल्यू को हम राइट हैंड साइड में यूज करते हैं। जैसे कि अगर बी जीरो नहीं है तो ही मैं ए को बी से डिवाइड करना चाहता हूं, वरना मैं ए को बी से डिवाइड नहीं करना चाहता। तो एक कंडीशन के आउटकम पे आपके दूसरे कंडीशन का रिजल्ट डिपेंड करता है, तो उस केस में आपको शॉर्ट सर्किट वर्जन यूज करना चाहिए। और नॉर्मल प्रोग्रामिंग लाइफ में आपको हमेशा ऐसा केस मिलता है, hundred percent of the cases. दस साल हो गए मेरे को कोड करते, मैंने कभी भी यहाँ पे लॉजिकल वाले वर्जन को यूज नहीं किया, मैंने यहाँ पे हमेशा शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन को यूज किया है। तो अब एक बार फिर से लॉजिकल ऑपरेटर्स को रिवाइज कर लेते हैं। लॉजिकल ऑपरेटर्स हमारे पास यहाँ पे ये छह होते हैं, इनको तीन अलग अलग जगह पे लिखा हुआ है। जो सबसे लेफ्ट हैंड साइड में है वो है लॉजिकल एंड, लॉजिकल और और लॉजिकल एक्सॉर। उनको हमें हमेशा कभी भी कोडिंग में यूज़ नहीं करना पड़ता, तो उन तीनों को तो आप हमेशा इग्नोर कर सकते हो, उनको आप भूल जाओ एक तरीके से। फिर यूनरी नॉट ऑपरेटर आपके किसी ऑपरेंड की वैल्यू को उल्टा कर देता है। फिर उसके बाद आते हैं यहाँ पे एंड एंड और, ये शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन है। ये शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन और लॉजिकल वाले वर्जन में क्या डिफरेंस होता है वो मैंने आपको समझाया। आपको ये डिफरेंस समझना जरूरी है। पता चले आप यहाँ पे किसी इंटरव्यू में गए और इंटरव्यूअर ने पूछ लिया कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है और आपके वहाँ पे तोते उड़ गए। ऐसा नहीं होना चाहिए, आपको यहाँ पे डिफरेंस तो समझ में आना चाहिए, थियोरेटिकल डिफरेंस आपको समझना चाहिए। प्रैक्टिकली आप हमेशा यहाँ पे शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन को ही यूज करोगे। तो लॉजिकल ऑपरेटर्स में ये सिर्फ तीन ऑपरेटर्स ही काम के होते हैं, आप बाकी लॉजिकल वालों को भूल जाओ और इन तीन ऑपरेटर्स को हमेशा ध्यान में रखना और जब भी कोड करो इन तीनों को यूज़ करना। आगे जाके हम प्रोग्रामिंग एक्सरसाइजेस करने वाले हैं, उसमें हम इन सबको यूज़ करेंगे। लॉजिकल ऑपरेटर्स के बाद हम यहाँ पे असाइनमेंट ऑपरेटर को समझते हैं। वैसे तो इस कोर्स के स्टार्टिंग से हम असाइनमेंट ऑपरेटर को यूज़ करते आ रहे हैं, बट अब इसको थोड़ा सा फॉर्मली डिफाइन कर लेते हैं। असाइनमेंट ऑपरेटर का साइन होता है ये equal to sign. Assignment operator को यूज़ करके आप किसी वेरिएबल के अंदर किसी वैल्यू को असाइन कर सकते हो, जैसे कि इंटीजर ए इक्वल टू टेन। तो इसमें जो ये ए है ये एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल है जिसके अंदर मैंने वैल्यू 10 को असाइन कर दिया। इक्वल टू साइन के राइट में जो भी होता है उसकी वैल्यू को उठा के आपके वेरिएबल में असाइन कर दिया जाता है। जिस टाइप का आपने यहाँ पे वेरिएबल बनाया है आप उसके अंदर उसी टाइप की वैल्यू को असाइन कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं इस टाइप का कोई स्टेटमेंट लिखता हूँ इंटीजर ए इक्वल टू 10.1, तो ये इनवैलिड है। 10.1 आपका एक डेसिमल नंबर है, तो आप डेसिमल वैल्यूज को इंटीजर में असाइन नहीं कर सकते। ठीक है, यहाँ पे इक्वल टू के राइट हैंड साइड में कुछ भी हो सकता है, 10 की जगह कुछ भी हो सकता है। आप यहाँ पे कोई भी एक्सप्रेशन को लिख सकते हो। सिंपल भाषा में एक्सप्रेशन का मतलब है फॉर्मूला। जावा सबसे पहले क्या करेगा, इक्वल टू साइन के राइट में जो भी होगा इसको इवेल्युएट करेगा और उसकी जो वैल्यू निकल के आती है उसको लेफ्ट हैंड साइड वाले वेरिएबल में असाइन कर देगा। अभी एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि इंटीजर ए इक्वल टू, ये एक एक्सप्रेशन है मेरे पास, 10 मल्टीप्लाई बाय 6 डिवाइडेड बाय 2, तो 6 को 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 3, 10 मल्टीप्लाई बाय 3 इज 30, तो ए के अंदर आपकी 30 वैल्यू को असाइन कर दिया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे राइट हैंड साइड में आप किसी और एक्सप्रेशन को भी लिख सकते हो। अभी एग्जाम्पल देखते हैं। मान लो आपके पास कोई एक एपीआई है जो आपको दिल्ली का टेम्परेचर निकाल के देती है कि दिल्ली के अंदर कितनी गर्मी पड़ रही है, तो आप इस तरीके से कोई एक एक्सप्रेशन बना सकते हो, double T equal to get temperature from API Delhi. अब हमारे पास गेट टेम्परेचर फ्रॉम एपीआई एक मेथड है जो किसी सिटी को एज ए इनपुट लेता है और उस सिटी के टेम्परेचर को निकाल के हमें दे देता है। अभी हम जावा कोर्स के अंदर इतना आगे नहीं पहुंचे हैं कि इस मेथड को इम्प्लीमेंट कर सकें, बट आप एज्यूम कर लो कि ये मेथड कहीं पे लिखा हुआ है किसी ने और आपको इस मेथड को कॉल करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले जावा राइट हैंड साइड वाले एक्सप्रेशन को इवेल्युएट करेगा। इवेल्युएट करने का मतलब ये है कि जावा इस मेथड को कॉल करेगा और जब जावा इस मेथड को कॉल करेगा तो वो मेथड जो भी काम करेगा वो एक आउटपुट रिटर्न करके देगा। वो जो आउटपुट मेथड ने रिटर्न करके दिया उसकी वैल्यू को JAVA यहाँ पे टी वेरिएबल के अंदर असाइन कर देगा। अब यहाँ पे एक बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आपका जो टी वेरिएबल है वो डबल टाइप का है, तो जो आपका मेथड है वो भी एक डबल वैल्यू रिटर्न करना चाहिए। अगर आपका मेथड डबल वैल्यू रिटर्न नहीं करता तो ये स्टेटमेंट इनवैलिड हो जाएगी। अभी हम जब JAVA कोर्स में धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे तो इस टाइप के मेथड्स को इंप्लीमेंट करना सीखेंगे, एपीआई को कैसे कॉल करना है, मेथड का क्या होते हैं, मेथड को कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है। फिलहाल के लिए मैं आपको एक कंसेप्चुअल ओवरव्यू देना चाह रहा हूँ कि असाइनमेंट ऑपरेटर का काम क्या होता है। असाइनमेंट ऑपरेटर में जो इक्वल टू के बाद जो राइट हैंड साइड में जो भी होता है उसको पहले इवेल्युएट किया जाता है। अगर वहाँ पे आपने किसी मेथड को कॉल कर रखा है तो JAVA मेथड को कॉल करेगा, कोई एक्सप्रेशन बड़ा चौड़ा फॉर्मूला लिखा हुआ है तो JAVA उस फॉर्मूला को सॉल्व करेगा और उसके बाद जो भी वैल्यू निकल के आएगी उसको वो वेरिएबल में असाइन कर देगा। असाइनमेंट ऑपरेटर को लेकर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि जिस टाइप का आपने वेरिएबल बनाया है आप उसके अंदर उसी टाइप की वैल्यू को असाइन कर सकते हो और ये लेफ्ट टू राइट चलता है, इसका आप उल्टा नहीं कर सकते। जैसे कि integer a equal to ten, ये बिल्कुल सही है, आप इसको इस तरीके से नहीं लिख सकते ten equal to integer a, नहीं, ये गलत है। पहले आपका यहाँ पे वेरिएबल डिफाइन होना चाहिए, उसके बाद ही आप इक्वल टू साइन लगाओगे, उसके बाद आप यहाँ पे किसी एक्सप्रेशन को लिखोगे। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। असाइनमेंट ऑपरेटर समझने के बाद हम यहाँ पे ternary operator को समझते हैं। ternary operator का साइन होता है ये वाला क्वेश्चन मार्क वाला साइन होता है ternary operator का। ternary operator को एकदम डिटेल में समझने के लिए हमें यहाँ पे थोड़ा सा इफ एल्स के बारे में डिस्कशन करना पड़ेगा। JAVA के अंदर इफ एल्स दो अलग अलग कीवर्ड्स हैं। इफ एल्स आपके सिलेक्शन स्टेटमेंट्स होते हैं और इसको यूज करके कौन से कंडीशन के बेस पे कौन सा कोड का ब्लॉक चलेगा ये आप डिसाइड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मेरे पास एक सिंपल सा फ्लो चार्ट है। इस फ्लो चार्ट के अंदर एक रियल वर्ल्ड लॉजिक को दिखाया गया है। अगर आपकी एज 18 या 18 से ज़्यादा है तो आप वोट कर सकते हो, नहीं तो आप वोट नहीं कर सकते। तो एज का 18 से ज़्यादा होना, 18 या 18 से ज़्यादा होना एक कंडीशन है। अगर वो कंडीशन ट्रू होती है तो आपको इस तरफ जाना है, ये वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट करना है, नहीं तो वो वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट करना है। अब ये रियल वर्ल्ड लॉजिक को आप कोड में कैसे लिखोगे? इसको आप कोड में इफ एल्स यूज करके लिखते हो। किस तरीके से? इस तरीके से। एकदम सिंपल सी बात है। इफ एज ग्रेटर देन और इक्वल टू 18, आप यहाँ पे ये वाला ब्लॉक चलाओगे, एल्स आप ये वाला ब्लॉक चलाओगे। तो यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे सबसे पहले JAVA इफ के अंदर जो भी कंडीशन लिखी है उसको इवेल्युएट करेगा। उस कंडीशन का आउटकम हमेशा ट्रू आना चाहिए। अगर उसका आउटकम ट्रू आता है तो आपका इफ के अंदर जो भी कोड लिखा हुआ है वो वाला एग्जीक्यूट होगा। अगर उसका आउटकम फॉल्स आता है तो जो आपने एल्स के अंदर जो कोड लिखा हुआ है वो वाला एग्जीक्यूट होगा। इफ एल्स को समझने के बाद ternary operator को समझना बहुत ही आसान है। ternary operator को इस तरीके से यूज किया जाता है। यहाँ पे अगर एक्सप्रेशन वन ट्रू होगी तो आपके एक्सप्रेशन टू को इवेल्युएट किया जाएगा, नहीं तो आपके एक्सप्रेशन थ्री को इवेल्युएट किया जाएगा। यहाँ पे एक बात ध्यान रखने की है कि जब आप ternary operator यूज़ करते हो तो जो भी एक्सप्रेशन इवेल्युएट होती है वो आपके एक रिजल्ट रिटर्न करके देती है।
इफ एल्स में तो आपने सिर्फ सेलेक्ट कर लिया, कंडीशन ट्रू है तो इफ के अंदर कोड चलेगा, कंडीशन फॉल्स है तो एल्स के अंदर कोड चलेगा, वहाँ पे आपको कोई रिटर्न करना ज़रूरी नहीं है। लेकिन टर्नरी ऑपरेटर में आपका एक्सप्रेशन किसी वैल्यू को रिटर्न करता है। इसको एक एग्जाम्पल लेके समझते हैं। जैसे मान लो आपको किसी नंबर की एब्सोल्यूट वैल्यू को निकालना है, आपके पास एक नंबर है और आपको उसकी एब्सोल्यूट वैल्यू को निकालना है। मैथ्स में एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होती है? अगर आपका नंबर पॉजिटिव है तो एब्सोल्यूट वैल्यू वही होती है जो नंबर है। जैसे कि 10 जो है ये एक पॉजिटिव है तो इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू भी 10 ही होगी। अगर आपका नंबर नेगेटिव है जैसे कि माइनस टेन, तो इसमें एब्सोल्यूट वैल्यू 10 होगी। तो अब इस लॉजिक को आप कोड में कैसे लिखोगे टर्नरी ऑपरेटर यूज करके, इस तरीके से integer a equal to minus ten, integer A B S, A B S मतलब कि absolute value equal to a less than zero question mark a multiply by minus one colon a. तो इसमें हो क्या रहा है, अगर आपका ए नंबर लेस देन जीरो है तो उसको माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो, नहीं तो उस नंबर को एज इज रिटर्न कर दो। यही आपका लॉजिक है। अगर आपका नंबर माइनस होता है तो आपको उसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करना पड़ता है एब्सोल्यूट वैल्यू निकालने के लिए। तो जब ये कोड एग्जीक्यूट होगा तो अगर आपके क्वेश्चन मार्क से पहले वाली कंडीशन ट्रू है तो आपके क्वेश्चन मार्क के बाद वाले एक्सप्रेशन को इवेल्युएट किया जाएगा और वहां पे नंबर को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा। अगर आपका नंबर जीरो से बड़ा है या जीरो या जीरो से बड़ा है तो उस केस में आपके कॉलन वाले एक्सप्रेशन को इवेल्युएट किया जाएगा और नंबर को एज इज उठा के रिटर्न कर दिया जाएगा। तो ये होते हैं आपके टर्नरी ऑपरेटर्स। स्टार्टिंग में जब आप प्रोग्रामिंग करना स्टार्ट करते हो तो आपको टर्नरी ऑपरेटर्स हो सकता है आप उतने ज़्यादा यूज ना करो, बट टर्नरी ऑपरेटर्स को यूज करके आप बड़े बड़े स्टेटमेंट्स को बहुत सिंप्लीफाई कर देते हो। आपने यहाँ पे एक कॉम्प्लेक्स इफ एल्स को यूज करते हो, उससे बेटर आपने एक सिंगल लाइन में यहाँ पे ऑपरेशन कर दिया। तो हमने इस एक स्टेटमेंट के अंदर बहुत सारे ऑपरेटर्स को यूज कर रखा है। कौन कौन से ऑपरेटर्स को यूज करा है? सबसे पहले हमने यहाँ पे असाइनमेंट ऑपरेटर को यूज कर दिया, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पे लेस देन वाले साइन को यूज कर दिया। लेस देन आपका एक रिलेशनल ऑपरेटर है, दो नंबर्स को आपस में कंपेयर करने के लिए। उसके बाद हमने यहाँ पे टर्नरी ऑपरेटर को यूज कर लिया। इस एक स्टेटमेंट के अंदर आपने तीन ऑपरेटर्स को यूज कर लिए। और जैसे जैसे आप प्रोग्रामिंग में प्रैक्टिस करते जाओगे आपको पता भी नहीं चलेगा, आप बहुत ही इजी तरीके से कोड लिखोगे और आप बहुत ही इजी तरीके से ऑपरेटर्स को यूज करोगे अपनी डे टू डे लाइफ में। सबसे लास्ट में हम यहाँ पे bitwise operators को समझ लेते हैं। JAVA के अंदर इतने bitwise operators होते हैं, ठीक है। इनको मैंने इंटेंशनली अलग अलग जगह पे लिखा हुआ है, इनको अलग अलग तरीके से समझेंगे। bitwise operators आपके न्यूमेरिक टाइप पे ऑपरेट करते हैं। bitwise operators को यूज़ करके आप नॉर्मल अरिथमेटिक ऑपरेशंस ही करते हो, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड ही आपको यहाँ पे करने को मिलता है। bitwise operators किसी भी नंबर के इंडिविजुअल बिट्स पे ऑपरेट करते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, इंडिविजुअल बिट्स पे ऑपरेट करते हैं वो। इसके अंदर जो सबसे लेफ्ट हैंड साइड में है वो वाले जो आपको सिंबल दिख रहे हैं वो आपने पहले भी कहीं पे देखे हुए हैं इसी वीडियो के अंदर, एंड और और एक्सॉर और यूनरी नॉट।
ये जो है ये हमने लॉजिकल ऑपरेटर्स में भी देखा था। अगर हम बूलियन टाइप के ऊपर इन ऑपरेटर्स को यूज़ करते हैं तो ये लॉजिकल ऑपरेटर्स की तरह काम करते हैं। अगर हम इनको न्यूमेरिक टाइप्स पे यूज़ करते हैं तो ये bitwise operators की तरह काम करते हैं। bitwise operators को मैंने इंटेंशनली सबसे लास्ट में रखा हुआ है और इसका रीज़न है, दो रीजंस हैं। नंबर एक, हमारी normal day to day programming life में हम bitwise operators को यूज़ नहीं करते। नंबर टू रीज़न ये है कि bitwise operators को यूज़ करना बहुत ही कंफ्यूजिंग होता है और कभी-कभी हमें जो एक्सपेक्टेड आंसर होता है वो भी नहीं मिलता। अब आप खुद ही सोचो कि यहाँ पे जो एंड है वो अगर बुलियन टाइप पे लगाओगे तो वो लॉजिकल एंड की तरह काम करेगा, अगर आप उसको न्यूमेरिक टाइप पे लगाओगे तो वो इंडिविजुअल बिट्स पे ऑपरेट करेगा। JAVA के अंदर नंबर को टूस कॉम्प्लीमेंट फॉर्म में रखा जाता है, तो आप पहले दिमाग में कल्पना करोगे कि इस नंबर का टूस कॉम्प्लीमेंट क्या आएगा, फिर उस इंडिविजुअल बिट्स के ऊपर आप अगर bitwise ऑपरेटर का लगाओगे तो आपको पहले दिमाग में ये सब सोचना पड़ेगा। इतना क्यों सोचना है, इतना दिमाग क्यों लगाना है? इससे सिंपल तो यही है कि हम यहाँ पे बेसिक arithmetic operators को यूज़ कर लेते हैं, प्लस माइनस को। इसीलिए मैंने इस कैटेगरी को सबसे लास्ट में रखा हुआ है। अगर आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है तो आप इस सेक्शन को कम्प्लीटली इग्नोर कर सकते हो। आपकी नॉर्मल JAVA की प्रोग्रामिंग लाइफ में आपको bitwise operators यूज़ करने को नहीं देखने को मिलते। बट एज ए टीचर मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि मैं आपको इनके बारे में भी एक बार थोड़ा सा आइडिया दे दूं। कहीं अगर आप वहाँ पे इंटरव्यू में गए और किसी इंटरव्यू ने आपसे पूछ लिया कि इसका आंसर क्या आएगा तो आपके तो तोते उड़ जाएंगे और आप फिर बोलोगे कि यार सर ने तो बताया नहीं bitwise ऑपरेटर। तो एक बार ज़रा फटाफट फटाफट इन सारे ऑपरेटर्स को समझ लेते हैं। तो जो आपका यहाँ पे एंड ऑपरेटर है वो जैसे लॉजिकल एंड है उसी तरीके से काम करता है। दोनों बिट्स में से अगर कोई भी एक बिट ज़ीरो होती है तो आपको आउटपुट में भी ज़ीरो मिलेगा। दोनों बिट्स अगर वन होती है तो आपको आउटपुट में वन मिलेगा। यहाँ पे मेरे पास दो डेसिमल नंबर है टेन और इलेवन, इनका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ये आता है। इसके ऊपर अगर मैं एंड ऑपरेटर लगाता हूँ तो इसका आउटकम ये आएगा, ठीक है। और ऑपरेटर जो है वो इस तरीके से काम करता है कि दोनों बिट्स में से अगर कोई भी एक बिट वन होती है तो आपका आउटपुट में वन मिल जाएगा, नहीं तो आपका आउटपुट में ज़ीरो मिलेगा। अगेन मेरे पास यहाँ पे दो डेसिमल नंबर्स हैं, उनका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ये होता है। अगर इसके ऊपर मैं और ऑपरेटर लगाता हूँ तो इसका आउटकम ये आएगा, ठीक है। एक्सक्लूसिव और में अगर दोनों बिट्स सेम हैं तो आपको आउटपुट में ज़ीरो मिलेगा, नहीं तो आपको आउटपुट में वन मिलेगा। अगेन मेरे पास यहाँ पे दो डेसिमल नंबर्स हैं, उनका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ये होता है। इस पे अगर मैं एक्सक्लूसिव और लगाता हूँ तो आउटपुट में ये मिलेगा। इसके बाद है आपका यूनरी नॉट. यूनरी नॉट आपके बिट को उल्टा कर देता है। अगर ज़ीरो है तो वन कर देगा, वन है तो ज़ीरो कर देगा। यहाँ पे मेरे पास एक डेसिमल नंबर है, उसका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ये होता है। अगर इस पे मैं यूनरी नॉट लगाता हूँ तो आउटपुट में ये आएगा। इसके बाद है आपका right shift operator. Right shift operator आपके बिट्स को राइट में शिफ्ट कर देता है। कितनी बार शिफ्ट करता है? उतनी बार शिफ्ट करता है जितना हम उसको बताते हैं। इसको इस तरीके से यूज किया जाता है, जैसे कि integer a equal to ten, integer b equal to ten, right shift two. तो यहाँ पे मैंने दो बार राइट शिफ्ट कर रखा है। तो 10 को जब हम बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे तो उसका जो भी बाइनरी आता है वो ये आता है। इस बाइनरी के अंदर बिट्स को राइट में शिफ्ट कर दिया जाएगा दो बार, तो राइट में शिफ्ट कर दिया दो बार। जब हम बिट्स को राइट में शिफ्ट करते हैं तो लेफ्ट में हमें किसी बिट्स को ऐड करना पड़ता है। तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में कौन से बिट्स ऐड होंगे, ये भी एक थोड़ा सा कंसेप्चुअल है, इसको भी आपको समझना जरा। लेफ्ट साइड में वो वाले बिट्स को ऐड किया जाएगा जो नंबर का साइन होता है। अगर आपका नंबर पॉजिटिव है तो आपका ज़ीरो बिट ऐड होगा लेफ्ट में। अगर आपका नंबर नेगेटिव है तो आपके लेफ्ट में वन वाले बिट को ऐड किया जाएगा। तो यहाँ पे क्योंकि हमारे पास नंबर पॉजिटिव है टेन, तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में जीरो जीरो बिट को ऐड कर दिया जाएगा। और इस तरीके से मैंने दो बार राइट शिफ्ट कर दिया और दो नए बिट्स हमारे लेफ्ट में आ जाएंगे। राइट शिफ्ट के बाद होता है आपका left shift. Left shift operator आपके बिट्स को लेफ्ट में शिफ्ट कर देता है। कितनी बार शिफ्ट करता है? उतनी बार शिफ्ट करता है जितना हम उसको बताते हैं। लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर को इस तरीके से यूज किया जाता है, integer a equal to ten, integer b equal to ten, left shift two. तो यहाँ पे मैंने दो बार लेफ्ट शिफ्ट कर रखा है। टेन का जो भी बाइनरी होता है वो ये होता है। अगर मैं इसको दो बार लेफ्ट शिफ्ट करूंगा तो दो बार ये लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगा और राइट में मेरे को नए बिट्स ऐड करने पड़ेंगे। यहाँ पे कौन से बिट्स ऐड होते हैं? यहाँ पे राइट हैंड साइड में हमेशा जीरो बिट ऐड होगा। मैंने दो बार लेफ्ट शिफ्ट कर दिया तो राइट में हमेशा जीरो बिट ऐड होगा। तो इस तरीके से टेन को मैंने दो बार लेफ्ट शिफ्ट कर दिया और राइट में दो नए बिट्स ऐड कर दिया और फाइनल वैल्यू मेरे को ये मिल गई। तो ये हमारी bitwise operators की कहानी खत्म हो चुकी है। भला हो भगवान का यार, मेरे को बनाते बनाते इतना कंफ्यूजन हो गया था, तो आपको समझते समझते भी मैं समझ सकता हूँ कि कंफ्यूजन हुआ होगा। आप bitwise operators को तो कम्प्लीटली इग्नोर कर सकते हो। यहाँ तक आते आते हमने JAVA के सारे ऑपरेटर्स को समझ लिया है। एक बार वीडियो को समराइज कर लेते हैं और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। JAVA के अंदर इतने ऑपरेटर्स होते हैं, इनको हमने चार अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड कर रखा है। सबसे पहले है arithmetic operators. Arithmetic operators को आप न्यूमेरिक टाइप पे यूज कर सकते हो। Arithmetic operators के अंदर हमारे पास यहाँ पे सिंपल अल्जेब्रिक ऑपरेटर्स होते हैं। ये normal plus minus multiply divide करने के काम आते हैं। मॉड्यूलस ऑपरेटर आपके किसी डिवीजन के रिमाइंडर को निकाल के देता है। इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर किसी नंबर की वैल्यू को एक से इंक्रीमेंट कर देते हैं या डिक्रीमेंट कर देते हैं। इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर को हम दो अलग अलग स्टाइल्स में यूज कर सकते हैं, प्रीफिक्स स्टाइल में और पोस्टफिक्स स्टाइल में। इन दोनों स्टाइल में यूज करने में हल्का सा डिफरेंस होता है। Arithmetic operators के बाद आते हैं यहाँ पे relational operators. Relational operators दो ऑपरेंट को आपस में कंपेयर करने के लिए काम आते हैं कि कौन सा बड़ा है, कौन सा छोटा है, कौन सा आपस में बराबर है। relational operators का आउटकम हमेशा बूलियन होता है। रिलेशनल ऑपरेटर में जो इक्वल टू और नॉट इक्वल टू है, आप उसको किसी भी डाटा टाइप पे यूज कर सकते हो, चाहे वो न्यूमेरिक हो या ना हो। और बाकी यहाँ पे जो ऑपरेटर्स हैं ग्रेटर देन लेस देन, इनको आप न्यूमेरिक टाइप पे ही यूज कर सकते हो। इसके बाद आते हैं आपके पास यहाँ पे boolean logical operators.
Boolean logical operators multiple Boolean expressions को कंबाइन करके एक सिंगल बुलियन आउटकम निकाल के देते हैं। इसके अंदर जो ये लॉजिकल एंड लॉजिकल और है, इसको हमने कम्प्लीटली इग्नोर कर दिया है। आपको यहाँ पे हमेशा शॉर्ट सर्किट वाले वर्जन को ही यूज़ करना है। एंड और और नॉर्मल एंड कंडीशन और और कंडीशन की तरह ऑपरेट करते हैं। दोनों कंडीशन अगर ट्रू है तो ही एंड का रिजल्ट ट्रू आएगा। दोनों में से अगर कोई भी एक कंडीशन ट्रू है तो और का रिजल्ट ट्रू आ जाएगा। यूनरी नॉट किसी भी बुलियन वैल्यू को उल्टा कर देता है, ट्रू है तो फॉल्स बना देगा, फॉल्स है तो ट्रू बना देगा। इसके बाद आता है आपका असाइनमेंट ऑपरेटर। असाइनमेंट ऑपरेटर को यूज़ करके हम किसी वेरिएबल के अंदर किसी वैल्यू को असाइन कर सकते हैं। जिस टाइप का आपका वेरिएबल होता है आप उसके अंदर उसी टाइप की वैल्यू को असाइन कर सकते हो। ternary operator को इस तरीके से यूज़ किया जाता है, अगर एक्सप्रेशन वन ट्रू है तो एक्सप्रेशन टू को इवेल्युएट करेंगे, नहीं तो एक्सप्रेशन थ्री को इवेल्युएट करेंगे। इसमें एक्सप्रेशन का जो भी आउटकम आता है वही आपके ternary operator का आउटकम आ जाता है। अगर एक्सप्रेशन का आउटकम इंटीजर है तो आपका ternary operator का आउटकम भी इंटीजर आएगा। और सबसे लास्ट में इसमें हमारे पास आते हैं bitwise operators. Bitwise operators को आप यहाँ पे कम्प्लीटली इग्नोर कर सकते हो। लास्ट में कुछ प्रोग्रामिंग एक्सरसाइजेस कर लेते हैं। तो चलिए सिस्टम पे चलते हैं और कुछ कोड लिख के देख लेते हैं। अभी हमने जो भी ऑपरेटर्स के बारे में समझा है उसको कोड में लिख के देखते हैं। वहाँ पे हम अलग अलग ऑपरेटर्स को कंबाइन करके कुछ एक्चुअल में रियल वर्ल्ड लॉजिक को ही रिप्रेजेंट करेंगे। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर करना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। जावा कोर्स के सारे वीडियोस को अगर आप चाहते हो कि आप देख सको तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। मिलते हैं अगले वीडियो में guys. Take care and good luck to you.